A very good morning to all of you. UTET का जो सेकंड पेपर है वो कल डिस्कस किया था सीडीपी आपके साथ, और ये Paper 1 है जो कि मुझे कल मिडनाइट मिला हुआ है, तो इसको मैं मॉर्निंग में कुछ क्वेश्चंस आपके साथ डिस्कस कर दे रहा हूँ। फर्स्ट पार्ट, सेकंड पार्ट करके आपके पास दो वीडियोस आ जाएंगे, ठीक है। तो फिलहाल ये सेकंड पार्ट है आपका, इसको देखिएगा। रक्षा अपने सभी काम निर्धारित समय में पूरे करती है, वह नियमित रूप से पढ़ाई करती है क्योंकि वह डॉक्टर बनना चाहती है। तो जब आप कोई भी काम किसी दूसरे से मिलने वाली शाबाशी इनाम के लिए नहीं करते हैं, खुद के लिए करते हैं, जैसे प्रेजेंट टाइम पे आप प्रिपरेशन कर रहे हैं और वो अपने लिए कर रहे हैं, आपकी आपकी जॉब लगेगी, आपका स्टेटस अच्छा होगा एंड ऑल, तो ये सब क्या है आपका आंतरिक अभिप्रेरण कहलाता है, यानी कि इंट्रिंसिक इसको हम मोटिवेशन कहते हैं, ठीक है ना। तो इंट्रिंसिकली क्या है आपका मोटिवेटेड है, ठीक। एक मेरा वीडियो है ग्रुप में जिसमें आ, मैंने लेवल ऑफ लर्निंग और टाइप्स ऑफ टीचिंग बिहेवियर में बहुत बढ़िया तरीके से डिस्कशन किया है। अब तो एग्ज़ाम हो चुका है, बट सीटेट के लिए आप उसको देख सकते हैं। कोई विद्यार्थी विद्यालय में कितना अभिप्रेरित है यह जानने के लिए आप किस तकनीक का सरलता से प्रयोग कर सकते हैं। Which technique you know can you use easily to know that how much a child is motivated in school. तो देखिए, ऑब्जर्वेशन जब हम करते हैं तो हमारा ऑब्जर्वेशन ही ये पता लगाता है कि बच्चे में क्या चीज़ें हैं क्या नहीं है, ठीक है। बाकी तो जो आप देख रहे हैं प्रोजेक्टिव टेक्निक है, क्वेश्चनायर है, केस स्टडी, ये तो आपके ऑलमोस्ट जो हमारा पर्सनैलिटी असेसमेंट होता है उसमें काम आते हैं। मोटिवेशन को जांचने के लिए कोई एज सच अभी तक असेसमेंट टूल नहीं बना हुआ है, तो हम ऑब्जर्वेशन के थ्रू ही इसको करेंगे, ठीक है। कोई टूल नहीं बना है कहने का मतलब मेरा ये है कि स्टैंडर्डाइज टूल कोई नहीं है, ठीक है ना। मैस्लो के अनुसार एक स्थिति जिसमें बच्चे अपनी पूर्ण क्षमता तक पहुंच जाते हैं। देखो आपने पढ़ा ही होता है मैस्लो, इब्राहिम मैस्लो का जो मोटिवेशनल स्टोरी वो बोलते हैं थ्योरी है, उसमें जो टॉप लेवल पे आता है उसको हम बोलते हैं सेल्फ एक्चुअलाइजेशन, है ना, आप सबको याद होगा। तो इसका आंसर आपका सेल्फ एक्चुअलाइजेशन है। सेल्फ एक्चुअलाइजेशन में कोई भी इंसान जब पहुंचता है तो वो अपने पोटेंशियल को प्रॉपरली यूज़ करना, उसके अकॉर्डिंग काम करना सीख जाता है, ठीक है। जैसे बोलते हैं हम अंग्रेजी में सेल्फ एक्चुअलाइजेशन और हिंदी में आत्मसिद्धि। यदि किसी बच्चे में प्रशिक्षण के बाद किसी ज्ञान या कौशल को प्राप्त करने की क्षमता है तो यह दर्शाता है, ठीक। If a child has a capacity to acquire some specific knowledge या स्पेसिफिक स्किल की बात कर रहा है, है ना। तो स्पेसिफिक की जब बात करते हैं तो आपका एक स्पेसिफिक लेवल ऑफ लर्निंग या फिर specific level of sorry intelligence की तरफ चला जाता है। तो यहाँ पर इंटेलिजेंस तो इन जनरल हम यूज़ कर रहे हैं, तो एप्टीट्यूड यहाँ पर इसका आंसर हो जाएगा, राइट।
ओके, तो वैसे स्पेशल इंटेलिजेंस को भी आप देख सकते हैं, बट ये अभी हम जब एप्टीट्यूड वर्ड यूज़ कर ले रहे हैं तो ये हमारे लिए अपने आप में इनफ हो जाता है, ठीक है। तो ये ठीक है आपका, क्योंकि आपने देखा होगा जैसे आप जब पेपर देते हैं तो आपका जब बीएड करने जाते हैं तो टीचिंग एप्टीट्यूड का एक टेस्ट होता है, आप टीचर बनने जाते हैं तो टीचिंग एप्टीट्यूड का एक टेस्ट होता है आपका। वो टीचिंग एप्टीट्यूड टेस्ट का मतलब ही है कि स्पेशल स्किल और स्पेशल नॉलेज ऑफ टीचिंग, ठीक है। अगर आप में वो एप्टीट्यूड है तो फिर आपको उस ओर ट्रेनिंग दे करके मैक्सिमम बेनिफिट लिया जा सकता है किसी भी संस्था द्वारा, ठीक है। तो ये एप्टीट्यूड आपका हो जाता है। संवेग के विकास को परिपक्वता तथा अधिगम दोनों ही प्रभावित कर, सॉरी संवेग के, हाँ ठीक है, तो दोनों करती हैं, है ना। Maturation and learning both affect the development of emotion, बिल्कुल डेफिनेटली कोई भी डेवलपमेंट हो उसमें आपका मैच्योरेशन और लर्निंग दोनों का होना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। एक लेवल लेवल ऑफ एज में जब आप लर्निंग करते हैं तो वो आपकी ज़्यादा फ्रूटफुल आपको दिखती है, क्योंकि उसमें आप खुद से लग करके या फिर पूरे कंसंट्रेशन के साथ कर रहे होते हैं, तो that is called maturity only. ये दोनों प्रक्रियाएँ एक दूसरे पर निर्भर करती हैं और परस्पर संबंधी हैं, बिल्कुल ठीक है, ये दोनों कथन आपके सही हो जाते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा प्रश्न बच्चों की अवधारणात्मक समझ के प्रशिक्षण हेतु सबसे उपयुक्त है? ठीक है, अब बच्चे की अवधारणात्मक यानी कंसेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग आपने देखनी है, राइट। भारत की राजधानी, फिर बात कर रहे हैं अंडरस्टैंडिंग की, ठीक है। आपने बी एस ब्लूम का जो टैक्सोनॉमी वो पढ़ा होगा, जहाँ पर फर्स्ट लेवल मेमोरी है, सेकंड लेवल आपका अंडरस्टैंडिंग है। तो बाकी क्वेश्चन हम देखेंगे। भारत की राजधानी क्या है, तो दिल्ली है, ये तो मेमोरी बेस्ड क्वेश्चन आपका हो जाता है। नौ ग्रहों के नाम बिल्कुल रट के आप बता सकते हैं, मेमोरी बेस्ड है। रेगिस्तान में पौधों के कांटे क्यों होते हैं, ठीक है। अब क्यों होते हैं मतलब कि अगर आपको पता ही नहीं है, इसमें आप रट के काम नहीं कर चला सकते ना, इसमें आपको थोड़ा सा समझ का प्रयोग करना पड़ेगा। तो ये अंडरस्टैंडिंग वाला क्वेश्चन आपका बन जाता है। और किसे राष्ट्रपति कहा जा सकता है, who is called as a father of nation, Mahatma Gandhi, we know all, ठीक है। तो ये आपका आंसर आता है सी। ऐसा ही क्वेश्चन सेकंड पेपर में पूछा था मैंने, कल आपको बताया भी था, ठीक। तो इस तरह के क्वेश्चन तो बहुत ही ईजी होते हैं, वन गो में आराम से आप इसको टिक कर सकते हैं। निम्नलिखित में से आप किस बच्चे को सृजनात्मक कहेंगे? भाई क्रिएटिविटी क्या होती है? Creativity something novel, something new, ठीक है। तो पढ़ लेते हैं स्टेटमेंट्स हम। जो नए विचार प्रस्तुत करता है, बिल्कुल और लोगों के विचारों से बिल्कुल भिन्न विचार प्रस्तुत कर रहा है, बिल्कुल नया कुछ कर रहा है, ठीक है। जो नई वस्तुएँ बनाता है, आ, देखो कुछ नई वस्तुएँ बनाना क्रिएटिविटी भी कह सकते हैं, बट ये जनरली इन्वेंशंस कहलाती हैं, ठीक है। किसी पुरानी वस्तु का अलग प्रयोग, वो आपका क्रिएटिविटी होता है। तो ये ऑप्शन बी जो है वो पर्टिकुलरली क्रिएटिविटी को बिलोंग नहीं करता है, पार्शियली करता है, ठीक है। पर्टिकुलरली मतलब कि बिल्कुल कंफर्म ये क्रिएटिविटी का स्टेटमेंट है, ऐसा नहीं है, ठीक। जो अपने कार्य में नवीनता, बिल्कुल फर्स्ट और थर्ड ऑप्शन जो है ये इसके हो जाते हैं, तो इसलिए इसका आंसर आपका उपरोक्त सभी हो जाएगा, ठीक।
छः से आठ वय वर्ग के बच्चों के विकासात्मक कार्य हैं। भाई जो छः से आठ वर्ष का जो बच्चा होता है almost class one two three मान लीजिए आप। अब उस समय बच्चे क्या करते हैं, दो शब्द बोलना सीखते हैं। दो शब्द बोलना तो बच्चा मेरे को लगता है कि जब प्री स्कूलिंग होती है, नर्सरी पे प्ले स्कूल, वहीं पर सीख जाता है। तो ये दो शब्द बोलना सीखने वाली बात तो नहीं आएगी इसमें, ठीक है। लिखना सीखता तो अलग बात थी। तो ऑप्शन ए इसका आंसर नहीं होगा। सरल खेलों के लिए शारीरिक कौशल सीखना बिल्कुल ये होता है, ठीक है। आपने देखा होगा बच्चों के जो स्कूल्स होते हैं, जो class one, class two, class three जो अच्छे स्कूल्स हैं, वहाँ पर इस तरह के लर्निंग विद प्लेइंग, ये इसके लिए बहुत सारी सामग्री रखी रहती है, बहुत सारे टेलर रखे रहते हैं और बच्चे आपस में कई सारे खेल भी करते हैं जिससे कि उनका शारीरिक विकास हो सके, ठीक। आगे बढ़ते हैं। पढ़ने, गणना करने, ये तो बिल्कुल ज़रूरी है, ये तो हमारा जो समग्र शिक्षा अभियान है उसके तहत भी कहा गया है, लिटरेसी और न्यूमरेसी को हमने बढ़ाना है, ठीक है। तो ऑप्शन टू एंड थ्री दोनों ठीक हो जाते हैं। तो यहाँ पर देखिए ऑप्शन सी सही माना जाएगा क्योंकि इसमें टू और थ्री दोनों को लिया गया है, ओके। आगे बढ़ते हैं। रीना एक प्रतिभावान छात्रा है, बुद्धि परीक्षण के आधार पर उसे मेधावी कहा जा सकता है। अच्छा, एक और चीज़, ये पहला क्वेश्चन जो है ना आपका, ठीक है। अब देखो यहाँ पर फिर ये बात ध्यान में रखनी है आपने, क्योंकि मैंने अभी अभी आपसे कहा कि जो हमारा समग्र शिक्षा अभियान है, ठीक है, जो पहले सर्व शिक्षा अभियान और फिर रमसा, इनको मिला करके बना दिया गया है, इसमें जो स्कूलिंग है आपकी प्राइमरी क्लासेस जो है, वहाँ पर स्पेशली बच्चों की लिटरेसी और न्यूमरेसी पर बात की गई है। अगर उस बात को ध्यान में रखते हुए, ठीक है, उस अभियान को ध्यान में रखते हुए अगर ये प्रश्न दिया गया होगा तो इसका आंसर डी भी हो सकता है, ठीक है। ये बात आप लोग ध्यान में रखें, कहीं ऐसा ना हो कि कल की डेट में आप अगर कोई आंसर की चेक कर रहे हैं और उसमें ऑप्शन डी आ जाए, फिर आप ये सोचें कि नहीं ये तो आ, मतलब इस वीडियो में आपने देखा था तो इसमें सेकंड और थर्ड दोनों थे। इन जर्नल सेकंड थर्ड दोनों ही इसके आंसर हैं, और एक पर्टिकुलर अभियान के संदर्भ में अगर बात की जाए तो इसका आंसर डी होगा, ओके। चलिए, रीना एक प्रतिभावान छात्रा है, बुद्धि परीक्षण के आधार पर उसे मेधावी कहा जा सकता है, बिल्कुल ठीक है, यानी कि इंटेलिजेंस क्वेश्चन उसका हाई है, किंतु वह सदैव महसूस करती है कि उसकी कक्षा नीरस रहती है, ठीक है। तो आ, मतलब अब कक्षा नीरस रहती है तो इसमें उसकी इंटेलिजेंस का कोई रोल नहीं रहेगा, राइट। तो आगे बढ़ते हैं। एक शिक्षक के रूप में आप रीना की कैसे सहायता करेंगे, right. Reena is a talented girl on the basis of intelligent testing. He can sure she can be said brilliant, but she always feels that her class is boring. अब क्लास का बोरिंग रहना तो मतलब कि उसके पढ़ाने की तकनीक पर ज़्यादा डिपेंड करता है ना। तो क्या चाहिए उसको, उसे सामान्य शिक्षण विधि द्वारा पढ़ाकर नहीं।
उच्च स्तरीय कौशल विकास हेतु रोचक शिक्षण विधि का प्रयोग करके हम अपनी क्लास को अच्छा बना सकते हैं। जैसे कि अभी मैं आपको पढ़ा रहा, मतलब क्वेश्चंस करवा रहा हूँ, अभी तो आप लोग सब मैच्योर हैं, इंटरेस्टिंगली मोटिवेटेड हैं जानने के लिए कि आपके आंसर सही है नहीं है, तो आप कंसंट्रेशन के साथ देख रहे हैं। अदरवाइज सोचिए कि अगर आपको एट द सेम टाइम कोई हिस्ट्री पढ़ा रहा हो और सिर्फ लेक्चर मेथड से पढ़ा रहा हो तो मज़ा नहीं आएगा। वही हिस्ट्री अगर आपको टेलीविज़न में दिखा दी जाए तो एक मूवी के रूप में, पीरियोडिक मूवी के रूप में, तो आपको मज़ा आ जाएगा। तो वही चीज़ यहाँ पर है कि क्लास को बोर बोर्डम से हटाने के लिए, अट्रैक्टिव बनाने के लिए हम ये कर सकते हैं, ठीक है। कक्षा का मॉनिटर और गृह कार्य तो ये तो कहीं से कहीं तक इसके संबंध में है ही नहीं। विद्यार्थियों में टीम भावना के विकास में निम्नलिखित में से किस प्रकार का वातावरण सहायक होगा? टीम भावना है तो डेफिनेटली का कोऑपरेटिव लर्निंग होनी चाहिए, ठीक है। और ये काफ़ी समय से कोऑपरेटिव लर्निंग का कंसेप्ट चल भी रहा है, है ना। आप लोग देखते होंगे कि जो ग्रुप लर्निंग है जिसमें हम बच्चों को टास्क दे करके आपस में ग्रुप बना करके उनसे किसी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन करने के लिए कहते हैं, वो एक, एक प्रकार से कोऑपरेटिव लर्निंग यानी कि सहयोगात्मक शिक्षण प्रक्रिया ही कहलाती है, ठीक है। आप लोग पहले ग्रुप स्टडी किया करते थे, वो सब कोऑपरेटिव लर्निंग का ही पार्ट रहता है। कक्षा शिक्षण के दौरान निम्नलिखित में से कौन सी चीज़ सुनिश्चित की जानी चाहिए, ठीक। तो जब भी आप क्लासरूम में जाते हैं तो इनमें से क्या ऐसा है चारों में से जो सबसे बेस्ट होगा? देखो, डिजिटल टीएलएम का प्रयोग बिल्कुल किया जाना चाहिए, कोई दो राय नहीं है, ठीक है। Use of digital TLM, maximum use of ICT, ICT का अधिकतम प्रयोग बिल्कुल होना चाहिए प्रेजेंट टाइम पे, तो बिना आईसीटी के हो ही नहीं रहा है। आप खुद देखिए, अगर आप ये आंसर्स देख रहे हैं, यूट्यूब में पढ़ रहे हैं, वो सब आईसीटी ही है। Teaching according to individual difference, बिल्कुल हम हमेशा कहते हैं कि व्यक्तिगत भिन्नता का थोड़ा ध्यान देना चाहिए, है ना, शिक्षण के दौरान। व्याख्यान विधि का प्रयोग, व्याख्यान विधि का प्रयोग होता है लेकिन इसको हम अर्ली क्लास में प्रेफर नहीं करते हैं। अब देखिए तीनों ऑप्शन ऊपर के हैं, बट तीनों में से बेस्ट कौन सा है, तो याद रखेंगे आप लोग कि सी वाला बेस्ट है, क्योंकि ऊपर टीएलएम यूज़ करें या ना करें, आईसीटी यूज़ करें ना या, या ना करें आप, लेकिन आपको इंडिविजुअल डिफरेंस का ध्यान रखते हुए पढ़ाने की बहुत ज़रूरत होती है क्लासरूम, तभी ज़्यादा सक्सेसफुल हो पाते हैं। तो ऑप्शन सी इसका आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से कौन संवेगात्मक बुद्धि की विशेषता है? संवेगात्मक बुद्धि मतलब आप जानते हैं इमोशनल इंटेलिजेंस की बात कर रहे हैं, ठीक है। तो ये याद रखना, हाई क्यू, हाई I Q जिनका होता है ना, जो कि आपके 140 प्लस वाले होते हैं, वो ज़रूरी नहीं है कि वो उनका इमोशनल स्टेबिलिटी हो, वो अधिकतर क्या है, इमोशनली अनस्टेबल होते हैं। आप बहुत सारे पुराने जो हमारे साइंटिस्ट वगैरह हैं उनका अगर आप जीवन दर्शन देखें तो आपको देखने को मिलेगा ऐसा, ठीक है, समझ में आ रहा है। या फिर बहुत सारे आपके जो आ, मतलब आ, हम कह सकते हैं कि हाई इंटेलेक्चुअल जो लोग हैं उनका आपको जीवन दर्शन देखिएगा तो उसमें आपको अनस्टेबिलिटी दिखाई देगी ईजिली। और ये कहा भी जाता है कि जो एवरेज आईक्यू के बच्चे होते हैं उनकी स्टेबिलिटी बहुत ज़्यादा होती है, ठीक। तो चलिए पहला ऑप्शन तो इसका नहीं होता है फिर, ठीक है। आ, अच्छा हाँ ठीक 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 होती है, लेकिन ये ज़रूरी नहीं है। देखो संवेगात्मक ये क्या बोल रहा है कि हाई आईक्यू बट इनस्टेबल, उच्च आईक्यू किंतु अस्थिर, बिल्कुल सही उत्तर है, लेकिन सिर्फ उच्च आईक्यू ही हो ऐसा ज़रूरी नहीं है, निम्न आईक्यू भी होती है, ठीक है, जिनका जो आईक्यू लेवल है मॉडरेट होता है वो भी इस कैटेगरी के अंदर आते हैं, ठीक है। तो ये इसका आंसर पार्शियली होगा सिर्फ, ठीक है, कंप्लीटली नहीं होगा। दूसरों को अभिप्रेरित करने में सक्षम, तो दूसरों को अभिप्रेरित करने में सक्षम होते हैं, अच्छा ठीक है, ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है कि अगर आपका इमोशनल इंटेलिजेंस बहुत अच्छा हो तो आप दूसरे को मोटिवेट कर सकें, ठीक है। स्वयं के संवेगों का प्रबंधन, ठीक है, ये तो करेगा ही करेगा ना, ठीक है। तो इसका आंसर आपका देखो या तो थर्ड होगा या फिर वन एंड थ्री हो सकता है, ठीक है। बाकी फिर आ, नहीं वन तो नहीं होगा इसका आंसर, सॉरी वन तो पार्ट चलिए। अब थर्ड तो है नहीं ना इसका, तो अब देखना पड़ेगा भाई इसका, इसी तो थोड़ा सा इन्होंने क्वेश्चन में डाउट डाल दिया, ओनली थ्री होना चाहिए था इसके ऑप्शन में, अगर ओनली थ्री नहीं है तो फिर सी इसका आंसर हो सकता है, ठीक है। बट मैं इसके साथ नहीं जाना चाहूँगा, तो इस क्वेश्चन को मैं यहीं पर होल्ड करूँगा क्योंकि इसका एक पर्टिकुलर आंसर नहीं डाला हुआ है। Being able to motivate others, ये तो मुझे लगता है नहीं कि होना चाहिए कि बाकी आगे बढ़ते चलिए, ठीक है। देखिए मैं जो बात कर रहा हूँ यहाँ पर, मैं जो फैक्चुअल थ्योरीज हैं उसके अकॉर्डिंग बात कर रहा हूँ, ठीक है। आप जनरलाइज वे में इसको टू एंड थ्री लेके चलेंगे वो अलग बात है, क्वेश्चनायर बनाने वाले ने इसको किस तरीके से बनाया है वो अलग बात है, बट इसमें अगर पर्टिकुलरली क्वेश्चन बनता या फिर कोई भी स्टैंडर्डाइज मैनर में क्वेश्चन बनाता तो इसमें आंसर ओनली थ्री ही होना चाहिए था, ठीक है, क्योंकि वन भी कंप्लीट नहीं है। वो कह रहा है कि high I Q but unstable बोल रहा है वो, है ना, तो हाई आई क्यू और इनस्टेबल होता है, बट I Q high हो ऐसा ज़रूरी नहीं है ना, कम भी होती है। चलिए इस पर ज़्यादा बहस नहीं करते हैं, आगे बढ़ते हैं। पियाजे के अनुसार बच्चे विश्व के विषय में बढ़ते हैं, बढ़ते ज्ञान का निर्माण निम्न दो प्रक्रियाओं द्वारा करते हैं। इंग्लिश में पढ़ लेते हैं इसको। According to पियाजे, child children build increasing knowledge but sorry of the world through following process. बिल्कुल सही है। बच्चा अपने ज्ञान का अर्जन कैसे करता है, सिंपल भाषा में ये इसका मतलब है, how a child acquire their knowledge, ठीक है। तो आप जानते ही हैं स्कीमा और एसिमिलेशन, एकोमोडेशन एंड ऑल, ठीक है। तो जी जीन पियाजे का सिद्धांत आप सबने पढ़ा होता है, तो इसमें कोई देर नहीं होनी हमको, आंसर इसका है एसिमिलेशन एंड एकोमोडेशन, ठीक है। ओके, स्कीमा तो आपका एक स्ट्रक्चर होता है, ठीक है। प्रोसेस की बात करें तो वो प्रोसेस होती है आपकी एसिमिलेशन एंड एकोमोडेशन, और complete whole as a whole इसको बोलते हैं हम एडेप्टेशन, राइट। चलिए, तो सब पढ़ा होता है आप लोगों ने, बाकी कुछ पढ़े ना पढ़े, जीन पियाजे, वाइगोत्स्की और कोहलर तो रट लेते हैं सब बच्चे।
छोटे बच्चों में स्वयं के दृष्टिकोण को दूसरों से भिन्न करने में असमर्थता को क्या कहा जाता है? अब छोटे बच्चे हैं, उनमें असमर्थता है, ठीक है, अपने दृष्टिकोण को अलग करने की दूसरों से। तो बिल्कुल बेसिक से ये कि आपका जीन पियाजे का अगेन एक क्वेश्चन आ गया है, जो कि आपका सेकंड नंबर के स्टेज के अंदर होता है, ईगोसेंट्रिज्म। ईगोसेंट्रिज्म का मतलब ही होता है सिर्फ अपने नज़रिए से दुनिया को देखना, ठीक है। तो ये इसका आंसर हो गया है। I hope कि ये जो मैं बना रहा हूँ वीडियोस आपके लिए बहुत हेल्पफुल होंगे। और आप सभी लोगों से निवेदन है कि निवेदन नहीं है, अगर आपको लगता है कि बेनिफिट मिलेगा इन क्वेश्चन आंसर से, और इससे पहले भी मैंने बहुत सारे क्वेश्चन आंसर अभी रिसेंटली दो दिन में डाले हुए हैं प्रीवियस ईयर के, तो ये सब आपको आगे आपका जो एग्ज़ाम होना है सीटेट का, उसमें बहुत हेल्प करेंगे, ठीक है। या फिर फर्दर कोई एग्ज़ाम अगर आप देते हैं तो वहाँ पर भी हेल्प करेंगे। हाँ, जो टीजीटी या फिर पेडागॉजी होती है एलटी की, वहाँ पर थोड़ा सा इससे हट करके क्वेश्चंस आते हैं, तो वहाँ पर हो सकता है कि पाँच सात क्वेश्चन इसके हेल्प करें आपको, वो भी मुश्किल है। तो इसको आप मैक्सिमम शेयर करिएगा अपने फ्रेंड्स लोगों में और जुड़े रहिएगा, क्योंकि ग्यारह या बारह तारीख से मैं कंटिन्यूसली अपने इस चैनल में एक नई सेपरेट क्लासेस डालने वाला हूँ, जिसमें कि सीटेट का सारा का सारा सिलेबस रहेगा, इवन दो उसमें हम पेडागॉजी के साथ साथ बाकी सब्जेक्ट भी डिस्कस करेंगे। और मैथमेटिक्स के जो क्वेश्चंस हैं वो मैं कोशिश करूँगा कि आज इवनिंग या फिर कल संडे है और कल टाइम मिलता है तो कल इवनिंग तक आप लोगों के साथ पूरे शेयर कर दूंगा। Okay, thank you all of you, have a good day.